हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel karna infotech पे। मेरा नाम है शंकर सोनी। दोस्तों, जैसा कि आप देख ही रहे होंगे कि हमारे जो टेबल के ऊपर बहुत से टूल रखे हुए हैं। जो ये टूल्स है, ये जो भी सीसीटीवी टेक्नीशियन है तो उसके लिए जो भी टूल्स है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों, आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि जब भी हम कभी CCTV camera install करने के लिए जाते हैं तो हमारे जो बैग के अंदर कौन-कौन से टूल होने चाहिए जिसकी हेल्प से हम इजीली वहां पे CCTV camera install कर सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं, हमारे पास होनी चाहिए एक drill machine. दोस्तों, जो ये drill machine होती है, एक ये हैमर में है। हमारे पास दोस्तों एक हैमर की drill machine होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास एक जो drill machine होती है वो नॉर्मल drill machine होनी चाहिए। जो हैमर की जो drill machine होती है, जब भी हम किसी भी दीवार के अंदर CCTV camera लगाएंगे तो वहां पे हमें दीवार के अंदर छेद करने होंगे। और बहुत सी दीवार ऐसी होती है जो आजकल लेंटर भी चल रहे हैं, लेंटर की जो दीवार होंगी जो कंक्रीट से बनती है, उसके अंदर जो ये हैमर की जो drill machine होती है उसी की हेल्प से हम वहां पे ड्रिल कर पाएंगे। तो दोस्तों, एक ये नॉर्मल ड्रिल भी हमारे पास होनी चाहिए। इस ड्रिल की हेल्प से हम जो नॉर्मली हम कहीं पे भी बिट अपनी जो ड्रिल होती है वो दीवार में कर सकते हैं। और इसकी हेल्प से हम जो नॉर्मल है इसकी स्पीड थोड़ी कम होती है, इससे हम वहां पे जो स्क्रू होते हैं उनको भी टाइट कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी drill machine. अब दोस्तों drill machine में हमें कौन-कौन सी बिट यहाँ पे लगानी पड़ेगी उसके बारे में हम अभी बात करते हैं। इसको हम थोड़ा साइड में रख देते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारे पास अलग-अलग तरह की बिट होनी चाहिए। जो ये बिट होती है, ये, ये नॉर्मल बिट होती है, जो हमारी जो सिंपल वाली जो drill machine थी ये उसके अंदर ये बिट लगेगी। दोस्तों ये बिट, इस बिट की हेल्प से हम जो भी जैसे कोई कहीं पे कोई लोहे की कोई जैसे दरवाजा हो गया, फिर कहीं किसी लोहे के अंदर हमें वहां पे ड्रिल करनी होगी, तो जो ये बिट है वो यहाँ पे वो ये बिट वहां पे ये काम आएगी। दोस्तों ये जो बिट होती है, ये जो हमारी हैमर की जो drill machine होती है उसके लिए जो ये बिट यूज की जाती है। दोस्तों इसके अलावा हमारे पास थोड़ी बड़ी बिट भी होनी चाहिए ताकि हमें दीवार के आर पार अगर छेद करना हो तो उसके लिए हमारे पास जो ये बड़ी बिट होनी चाहिए।
दोस्तों हमारे पास कुछ इस टाइप की भी बिट होनी चाहिए। ये देखिए आगे से स्क्रू की है। बहुत बार क्या होता है कि जो हम स्क्रू टाइट करते हैं वो होता नहीं है, तो ड्रिल की हेल्प से हमें स्क्रू टाइट करने होते हैं, तो इन बिट की हेल्प से हम वहाँ पे जो स्क्रू है वो टाइट कर सकते हैं। दोस्तों एक हमारे पास एक चक होना चाहिए, क्योंकि जो ये चक होता है इसको हम चक बोलते हैं। ये जो हमारी जो हैमर की जो drill machine होती है उसके अंदर ये लग जाता है और इसके अंदर जो ये ड्रिल जो ये बिट है ये नॉर्मल वाली बिट इसके अंदर लग जाती है। ये देखिए दोस्तों, ये जो ये नॉर्मल बिट है इसको हम इस चक के अंदर लगा के, दोस्तों हम आपको यहाँ पे सारी चीजें प्रैक्टिकली करके बताएंगे। ये ऐसे जो हमारी जो हैमर की जो ड्रिल होती है तो ये चक उसमें आसानी से लग जाता है और इसको हम आसानी से यूज कर सकते हैं। दोस्तों ड्रिल के बाद हमारे पास होने चाहिए स्क्रू ड्राइवर। दोस्तों हमारे पास जो स्क्रू ड्राइवर होते हैं वो एक तो बड़े साइज का होना चाहिए जो दोनों तरफ से एक साइड से प्लस और एक साइड से माइनस का हो। दोस्तों एक हमारे पास उससे थोड़ा छोटा स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए, ये भी दोनों साइड से प्लस और माइनस। तो हम दोस्तों एक हमारे पास होना चाहिए टेस्टर। टेस्टर की हेल्प से हम जो लाइट होती है वो चेक कर सकते हैं कि कहाँ पे लाइट आ रही है, कहाँ पे लाइट नहीं आई है। दोस्तों एक ही हमारे पास छोटा स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए। सबसे बेस्ट, सबसे छोटे में आपके पास ही एक 810 स्क्रू ड्राइवर आता है। आप 810 स्क्रू ड्राइवर ही यहाँ पे यूज करिए, क्योंकि जो 810 होता है वो सीसीटीवी कैमरे जब हम इंस्टॉल करते हैं बीएनसी बनाने में तो वहां पे वो काफी हेल्पफुल होता है। तो दोस्तों आप 810 स्क्रू ड्राइवर भी आपके पास एक जरूर होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आपके पास कुछ इस टाइप से जो मल्टी स्क्रू ड्राइवर होते हैं वो भी आपके पास होने चाहिए। आप इस टाइप के भी यूज कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आपके पास एक इस टाइप का कोई भी स्क्रू ड्राइवर होना चाहिए जिसमें ये बहुत से आपको उसकी जो बिट मिल जाएगी। आप इसकी हेल्प से किसी भी तरह का कोई भी स्क्रू होगा उसको आप ओपन और टाइट कर सकते हो।
इसको भी करते हैं हम दोस्तों, हम अपने एक साइड रखते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि हमारे पास होनी चाहिए हैमर। हमारे पास एक बेस्ट क्वालिटी की हैमर होनी चाहिए जो लूज ना हो और जो निकले ना, और उसका जो हैंडल होता है, जो हत्था होता है, ये भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास होने चाहिए प्लायर। ये प्लायर, इसको हम प्लास भी बोल देते हैं। ये भी हमारी जो सीसीटीवी कैमरे जब हम यूज करते हैं तो उसमें काफ़ी हेल्पफुल ये होता है। दोस्तों अब हम बात करते हैं, जब भी हम कहीं पे आईपी कैमरा इंस्टॉल करते हैं, जैसे ये लैन केबल होती है तो लैन केबल के अंदर हमें ये R J forty five connector लगाने होते हैं। तो उसके लिए दोस्तों हमारे पास एक क्रिम्पिंग टूल ये होना बहुत ही ज़रूरी है। इसी टूल की हेल्प से हम जो कैट सिक्स केबल होती है उसमें हम R J forty five connector लगा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हमारे पास एक ये वायर कटर होना चाहिए। ये देखिए दोस्तों, ये है हमारे पास R J forty five connector. जो ये कनेक्टर है ये भी हमारे पास है, हमारे जो बैग के अंदर ये होने चाहिए। दोस्तों ये है वायर स्ट्रिपर। जो ये वायर स्ट्रिपर है ये भी हर किसी सीसीटीवी टेक्नीशियन के साथ हमेशा ये चीज होनी चाहिए। ये जो हम क्रिम्पिंग टूल लेके आएंगे तो उसके साथ हमें ये वायर कटर कुछ इस टाइप की मिलेगी। ये भी काफ़ी हेल्पफुल होती है। जो कैट सिक्स केबल को हम जब हम कैट सिक्स केबल में जब हम ऐसे कनेक्टर लगाएंगे आर जे फोर्टी फाइव, तो दोस्तों उसमें काफ़ी हेल्पफुल होगी। दोस्तों एक जो मल्टीमीटर होता है वो हर सीसीटीवी टेक्नीशियन के पास ही मल्टीमीटर होना चाहिए। इस मल्टीमीटर की हेल्प से हम चेक कर सकते हैं कि हमने जो पावर दी गई दी है वो पावर प्रॉपरली आ रही है नहीं आ रही है। क्योंकि जब भी हम किसी कैमरे को पावर देते हैं तो जैसे हम ट्वेल्व वोल्ट की जो पावर होती है हमारी वो पावर देते हैं, तो इसकी हेल्प से, मल्टीमीटर की हेल्प से हम चेक कर सकते हैं कि हमारी जो पावर है वो आ रही है या नहीं आ रही है। मल्टीमीटर की हेल्प से दोस्तों हम डीसी पावर भी चेक कर सकते हैं और जो एसी पावर होती है हम उसको भी मल्टीमीटर की हेल्प से जो चेक वहां पे कर सकते हैं। इस मल्टीमीटर की हेल्प से हम ये भी चेक कर सकते हैं कि कोई वायर जब हमने इंस्टॉल की है कोई बीच में से ब्रेक तो नहीं हो गई, क्योंकि बहुत बार दोस्तों ऐसे होता है कि जब हम वायर लगा रहे होते हैं तो उसके अंदर थोड़ा खिंचाव आ जाता है, उससे जो वायर होती है वो टूट जाती है और फिर बाहर से तो वायर बिल्कुल वैसी सेप वैसी सेप दोस्तों, बाहर से तो जो वायर है वो बिल्कुल अच्छी दिखेगी, पर अंदर से जो उसकी जो वायरिंग होती है वो वहाँ से ब्रेक हो जाती है। तो इस मल्टीमीटर की हेल्प से हम चेक कर सकते हैं कि कहीं से हमारी वायर बीच में से टूट तो नहीं गई है। तो दोस्तों, हर किसी सीसीटीवी टेक्नीशियन के पास जो ये मल्टीमीटर है ये हमेशा होना चाहिए। आप पे किसी भी बेस्ट क्वालिटी का ले लो या फिर आप जैसे कोई भी नॉर्मल हो गया, आप नॉर्मल भी मल्टीमीटर वहाँ पे यूज कर सकते हो। पर दोस्तों थोड़ा अच्छी क्वालिटी का ही आपको यूज करना चाहिए ताकि जो भी वोल्टेज हो प्रॉपरली आपको पता चले कि कितनी वोल्टेज यहाँ पे आ रही है, कितनी वोल्टेज नहीं आ रही है। दोस्तों इसके अलावा हमारे पास होने चाहिए एक ये आयरन। दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि जो वायरिंग होती है, हमें वायरिंग सोल्डर करनी पड़ जाती है, तो उसके लिए हमारे पास ये सोल्डरिंग आयरन होनी चाहिए। सोल्डरिंग आयरन के लिए हमारे पास एक ही पेस्ट होना चाहिए और ये हमारे पास ये सोल्डरिंग वायर भी होनी चाहिए, क्योंकि सोल्डरिंग वायर जो हमारे पास जो आयरन है और ये हमारे पास पेस्ट है और ये हमारे पास वायर है, इसकी हेल्प से हम कहीं पे भी जैसे कोई ब्रेक हो गई तो उसको हम इसकी हेल्प से हमें बहुत बार आयरन वहाँ पे यूज करनी पड़ती है, तो आप इस आयरन से वहाँ पे यूज कर सकते हो। दोस्तों हमारे पास जो ये है पीवीसी गिट्टी। दोस्तों हमारे पास जब भी हम CCTV camera install करते हैं तो जो कैमरे के बॉक्स के साथ जो गिट्टी होती है वो थोड़ी लो क्वालिटी की आती है या फिर वो थोड़ी छोटी होती है, जिससे कैमरे वहाँ पे टाइट नहीं हो पाते। तो आपको कुछ इस टाइप की जो गिट्टी है वहाँ पे यूज करनी चाहिए। दोस्तों इस, इसके अलावा आपके पास जो ये क्लिप है, ये अलग अलग साइज की क्लिप्स हो गई, वो भी आपके पास वहाँ पे होनी चाहिए, ताकि जो भी हम अपनी जो वायर लगाएंगे तो वायर को टाइट करने के लिए जो ये हमें इन इनकी जो क्लिप हो गई इनकी हमें वहाँ पे जरूरत पड़ेगी। बहुत बार दोस्तों हम अंडरग्राउंड वायरिंग कर देते हैं, वहाँ पे इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, पर अब जब कभी हम ओपन वायरिंग करेंगे तो ओपन वायरिंग के अंदर हमें इन क्लिप्स की जरूरत वहाँ पे पड़ेगी। दोस्तों एक हमारे पास एक वायर कटर होना चाहिए, क्योंकि जो वायर कटर है, वायर कटर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है सीसीटीवी कैमरे लगाने के लिए, क्योंकि दोस्तों इस वायर कटर की हेल्प से ही हम किसी भी वायर को कट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास एक ये वायर कटर होना बहुत ही जरूरी है।
दोस्तों, इसके अलावा आपके पास जो ये टेप है, ये टेप भी आपके पास होनी चाहिए। दोस्तों, ज़्यादातर अगर आप जैसे थ्री प्लस वन वायर हो गई है, ज़्यादातर आपको वाइट कलर में ही मिलेगी। तो आप अगर यहाँ पे वाइट टेप का अगर यूज़ करेंगे तो वहाँ पे थोड़ा आपको अच्छा लुक मिलेगा। अगर इसके अलावा अगर वाइट नहीं हो तो आप किसी भी कलर की ब्लैक, रेड या फिर ब्लू कोई भी कलर की टेप वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। पर सबसे बेस्ट होगी कि अगर आप वहाँ पे वाइट कलर की अगर टेप यूज़ करेंगे तो जो वहाँ पे थोड़ा भद्दापन नहीं आएगा, थोड़ा एक सफ़ाई ऐसा लगेगा कि जो सीसीटीवी टेक्नीशियन है वो बिल्कुल सफ़ाई से काम कर रहा है। तो दोस्तों, आप हमेशा वाइट टेप का ही वहाँ पे प्रयोग करें। इसके अलावा दोस्तों, आपके पास जब भी आप कभी CCTV camera install करते हो या फिर कहीं पे आप कैमरा इंस्टॉल करके आ चुके हो, उसके बाद वहाँ पे कुछ लाइनिंग आ रही है या फिर कैमरा कभी चल नहीं रहा या प्रॉपरली वहाँ पे वर्क नहीं कर रहा, तो दोस्तों आपके बैग में हमेशा बीएनसी जो कनेक्टर है वो बीएनसी कनेक्टर आपके बैग में हमेशा होने चाहिए और ये डीसी कनेक्टर भी आपके बैग में हमेशा होने चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा आपके बैग के अंदर ये वीडियो बैलून्स होते हैं। वीडियो बैलून्स भी दोस्तों आपके बैग के अंदर हमेशा होने चाहिए, क्योंकि दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि हम थोड़े जो लॉन्ग डिस्टेंस पे कैमरा इंस्टॉल कर देते हैं, स्टार्ट में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, पर जैसे जैसे टाइम होता जाता है तो जो कैमरे के अंदर लाइनिंग की प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। तो दोस्तों अगर आप ज़्यादा दूरी पर इस जो कैमरे इंस्टॉल करेंगे किसी भी लॉन्ग डिस्टेंस पे, तो आप सबसे पहले जो ये वीडियो बैलून्स है आप वहां पे इंस्टॉल कर दीजिए। अगर आपने वहां पे जैसे पहले नहीं लगाए, वहां पे जब कोई प्रॉब्लम नहीं आई और बाद में कोई प्रॉब्लम आ रही है वीडियो के लिए, वीडियो क्लियरिटी नहीं आ पा रही है, तो आप जो ये वीडियो बैलून है इसको वहां पे यूज कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो बैलून भी एच डी, सी वी आई और टी वी आई इस टाइप से आते हैं। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि आपने वहां पे कौन से कैमरे इंस्टॉल किए हैं, एच डी किए हैं, सी वी आई किए हैं या फिर टी वी आई किए हुए हैं। तो दोस्तों ये आपके जो टूल बैग होता है उसके अंदर वीडियो बैलून भी होना बहुत ही जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों आपके बैग में वीजीए केबल या फिर एचडीएमआई केबल होना बहुत ही जरूरी है। वीजीए केबल या एचडीएमआई केबल आपके पास कम से कम पांच मीटर की जो वीजीए केबल या एचडीएमआई केबल होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों बहुत बार क्या होता है कि जो बहुत से कैमरे होते हैं जो हम इंस्टॉल करते हैं उसको हम डीवीआर बॉक्स होता है जो टू रैक के, थ्री यू या रैक, फोर you rack, तो वो काफी हाइट पे लगा होता है। तो उसको चेक करने के लिए आप यहाँ पे कम से कम पांच मीटर की वीजीए केबल या फिर एचडीएमआई केबल यहाँ पे यूज कीजिए। अगर आपके पास वीजीए केबल है और एचडीएमआई केबल नहीं है तो या फिर आप एक जो ये वीजीए टू एचडीएमआई कन्वर्टर होता है आप इसको भी वहां पे यूज कर सकते हो। दोस्तों मैं हमेशा वीजीए कन्वर्टर ही यूज करता हूं।
ये तो हो गई दोस्तों वीजे केबल। दोस्तों आपके बैग में हमेशा जब भी आप कभी CCTV camera install करते हैं फिर आप एक टेक्नीशियन हो तो आपके बैग के अंदर हमेशा ये थ्री प्लस वन वायर दस से पंद्रह मीटर की आपके बैग के अंदर हमेशा होनी चाहिए, क्योंकि जब आप कभी किसी कंप्लेंट पे गए और आपको वायरिंग चेक करनी है तो आप इस वायर की हेल्प से वहां पे अपने जो कैमरे उसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके पास जो ये कैट सिक्स केबल होती है वो भी आपको 10 से 15 मीटर अपने बैग के अंदर हमेशा रखनी चाहिए। जब भी आप कभी आईपी कैमरे इंस्टॉल करते हैं फिर आईपी कैमरे की कंप्लेंट पे जा रहे हैं तो आपके पास 10 से 15 मीटर की आपके पास ये जो कैट सिक्स है वो केबल हमेशा होनी चाहिए। दोस्तों इसके अलावा आपके पास कोई भी एक कैमरा होना चाहिए जो वर्किंग कंडीशन के अंदर हो। जो ये एक, एक कैमरा होता है, आपको ये इस टाइप का कैमरा रखना है जो C V I, H D, T V I, C V B S ये सभी को सपोर्ट करें, क्योंकि आप जब भी किसी कंप्लेंट पे गए हैं तो वहां पे कोई, कोई भी डीवीआर वहां पे इंस्टॉल हो सकता है। वहां पे C V I, H D, C V B S या टीवीआई कोई भी डीवीआर वहां पे होगा। तो जो इस कैमरे की हेल्प से जो यूनिवर्सल जो कैमरा हो गया, आप इसकी हेल्प से चेक कर सकते हो कि वहां पे कैमरे के अंदर ही प्रॉब्लम है या फिर वायर के अंदर प्रॉब्लम है या फिर डीवीआर के अंदर ही प्रॉब्लम है। तो दोस्तों आपके जो टूल बैग हो गया उसके अंदर हमेशा एक ही जो कैमरा है वो यूनिवर्सल कैमरा होना चाहिए जो C V I, H D, C V B S और टीवीआई को सपोर्ट करे। इसके अलावा दोस्तों आपके पास एक अडेप्टर भी होना चाहिए जो कम से कम 12 वोल्ट और 5 एम्पियर का होना चाहिए, क्योंकि बहुत बार अडेप्टर की वजह से भी प्रॉब्लम्स आती है। जो 12 वोल्ट 5 एम्पियर का जो ये अडेप्टर है वो लगभग सभी डीवीआर को वहां पे सपोर्ट कर लेगा, सभी डीवीआर और एनवीआर को यहाँ पे सपोर्ट कर सकता है। और दोस्तों इसके अलावा आपके पास कोई भी एक डीवीआर होना चाहिए जो डीवीआर एक्सवीआर के अंदर हो, मतलब कि जो यूनिवर्सल हो उसी के अंदर एचडी, सीवीआई, टीवीआई और ये हर प्रकार के जो भी कैमरे हैं उसको ये सपोर्ट कर ले। तो दोस्तों आपके पास एक एक्सवीआर भी होना बहुत ही जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों आपके पास एक पावर सप्लाई भी होनी चाहिए। आपका जो टूल बैग है उसके अंदर आप एक पावर सप्लाई भी वहां पे रखिए, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि जो कैमरे को पावर सप्लाई खराब होती है और कैमरे को पावर मिल नहीं पाती और वहां पे कैमरा चल नहीं पाता। तो आपके जो टूल बैग है उसके अंदर हमेशा एक पावर सप्लाई होनी चाहिए। ये मेरे पास आठ चैनल की पावर सप्लाई है, ये मेरे बैग में हमेशा मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों आपके पास जो सी आर बारह बीस जो ये सिमोस सेल है, ये आपके पास बैग के अंदर हमेशा होने चाहिए, क्योंकि दोस्तों जो ये सेल होते हैं, जब भी किसी डीवीआर के अंदर डेट और टाइम की प्रॉब्लम आती है तो आप इजीली इस जो सिमोस सेल है इसको चेंज करके उस डेट और टाइम की प्रॉब्लम को आप वहां पे सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों एक सबसे बढ़िया डिवाइस है कोफ। जो ये कोफ की डिवाइस है, इसकी वीडियो भी हमने बना रखी है, आप हमारे चैनल पे देख सकते हो। दोस्तों जो ये कोफ की डिवाइस है, इसकी हेल्प से हम जो कैमरे हैं उसको हम लाइव देख सकते हैं। दोस्तों जो ये कोफ डिवाइस है, इस कोफ डिवाइस की हेल्प से हम किसी भी डीवीआर को ऑनलाइन कर सकते हैं, डीवीआर या एनवीआर को ऑनलाइन कर सकते हैं। दोस्तों बहुत बार जब हम किसी कंप्लेंट पे जाते हैं तो जो कस्टमर का जो वाईफाई होता है या ब्रॉडबैंड कनेक्शन होता है वो वहां पे चल नहीं पाता, कस्टमर इस बात को मानने इनकार कर देता है कि मेरा तो ब्रॉडबैंड तो बिल्कुल अच्छे से चल रहा है। तो आप इसकी हेल्प से आप वहां पे चेक कर सकते हो कि प्रॉब्लम नेट के अंदर है या फिर कहाँ पे प्रॉब्लम है। या दोस्तों आप इस स्कोप की हेल्प से, जैसे आपने कहीं पे सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल कर दिया और थोड़ा लॉन्ग डिस्टेंस पे है, तो आप इसकी हेल्प से मोबाइल में व्यू देख के वहां पे जो भी उसका कैमरा होगा उसका व्यू सेट कर सकते हो। तो दोस्तों देखा आपने कि जो सीसीटीवी टेक्नीशियन होता है उसके पास जो ये इंपॉर्टेंट जो टूल्स होते हैं ये उसके पास होने चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आपके पास एक लैन केबल टेस्टर भी होना चाहिए, जिसकी हेल्प से हम ये चेक कर सकते हैं कि जो हमने आर जे फोर्टी फाइव जो कैट सिक्स केबल में जो R J forty five connector लगाए हैं वो प्रॉपरली वहां पे लगे हैं या नहीं लगे हैं। इसके अलावा दोस्तों एक सीसीटीवी टेस्टर की एक एलईडी भी आती है। आपको सीसीटीवी कैमरे की जो टेस्टर की जो एलईडी होती है आपके पास वो भी आपके पास होनी चाहिए आपके बैग के अंदर। और दोस्तों इसके अलावा आपके पास कोई भी एक ऐसी बड़ी सी वायर होनी चाहिए जो 10 से 15 मीटर की हो और कुछ इस टाइप की हो, ताकि उसके अंदर हम जो भी हमारी जो drill machine होती है उसके लिए हमें हेल्पफुल होगी। क्योंकि दोस्तों हमें जब ड्रिल करनी होती है कम से कम 8 या 12 फीट की हाइट पे हम कैमरे इंस्टॉल करते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको इसमें ये लगाना और इसको आप जो बिजली का बोर्ड होगा उसके अंदर आपको लगा देंगे। इससे आप आराम से वहां पे ड्रिल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा है कि सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल करने के लिए हमारे पास हमारे जो बैग होता है उसके अंदर क्या-क्या टूल होने चाहिए। दोस्तों आशा करता हूं कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रैक्टिकली करके बताएंगे कि कैसे drill machine कैसे चलती है और जो आर जे फोर्टी फाइव कनेक्टर होते हैं वो कैट सिक्स में कैसे लगाए जाते हैं। दोस्तों हमारे इस चैनल पे आपको सारी टेक्निकल वीडियो आपको मिलेगी। तो दोस्तों बस is video में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।